इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं best small case to invest in 2024। जी हाँ, कि कौन-कौन से फ्री और पेड SmallCase है जिनको आप इन्वेस्टमेंट करने के लिए 2024 के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। और at the end of the video मैं आपको अपना खुद का भी SmallCase का पोर्टफोलियो यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। गाइस SmallCase के ऊपर जाने से पहले आपको इसके चार्जेस वगैरह पता होने चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको अपना एक्सपेंस रेशियो कैलकुलेट वगैरह करना पड़ेगा, जो कि नॉर्मली 1 से 3% के आसपास होना चाहिए। तो देखिए, अगर मैं सब्सक्रिप्शन फीस की बात करूं तो ये तो केवल जो पेड SmallCase होते हैं उसी के ऊपर लगती है, फ्री वाले SmallCase के ऊपर सब्सक्रिप्शन फीस अलग जो है नहीं लगती है, मतलब वो फ्री ऑफ द कॉस्ट होते हैं। एक होती है ट्रांजैक्शन फीस जो कि डिपेंड करती है आपके ब्रोकर के ऊपर। या आपको ये देखना पड़ेगा कि आपके ब्रोकर के अंदर क्या इक्विटी जो डिलीवरीज का ब्रोकरेज होता है क्या वो फ्री ऑफ द कॉस्ट है कि नहीं है, क्योंकि कई सारे ब्रोकरेज हाउस जो है यहाँ पे आपसे इक्विटी डिलीवरी के ऊपर भी ब्रोकरेज चार्ज करते हैं। साथ में यहाँ पे SmallCase भी एक फीस चार्ज करता है बाय और इन्वेस्ट मोर के ऊपर, तो ये भी ब्रोकर वाइज है। तो नॉर्मली अगर मैं बात करूँ तो 100 रुपये या फिर 1.5% of the amount whichever is the lower, ये बेसिकली आपका चार्ज लगता है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूंगा, अगर आपको ये वाला पैसा बचाना है यहाँ पे तो आप Dhan और Angel One के साथ में जा सकते हैं, दोनों लीडिंग ब्रोकर है और वहां पे SmallCase एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट है। अगर आपने अकाउंट वगैरह खुलवाना है तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो गाइस यहाँ पे नंबर 1 के ऊपर मैं यहाँ पे सबसे पहले रखना चाहूंगा सिंपली टॉप 250 स्टॉक्स को। जी हाँ, तो देखिए वैसे तो SmallCase के अंदर टॉप 100 स्टॉक का भी SmallCase है, लेकिन यहाँ पे टॉप 250 के अंदर आपको एडवांटेज ये मिल जाता है, एक तो फ्री का SmallCase है और इसके अंदर इंडेक्स वाले आपको ईटीएफ देखने को मिल जाते हैं, आपको निफ्टी 50 देखने को मिलेगा, निफ्टी नेक्स्ट 50 भी देखने को मिल जाएगा, इसके अलावा मिड कैप 150 भी देखने को मिल जाएगा। यानी अगर मैं सबको समराइज करूं तो इंडिया की जो टॉप 250 कंपनीज है उन सभी का पोर्टफोलियो यहां पे आपको देखने को मिल जाता है, मतलब एज ए ईटीएफ आपको देखने को मिल जाएगा। 3 साल का सीएजीआर देखोगे 18% का सीएजीआर है, प्लस इसको अगर आप कंपेयर भी करते हो इक्विटी के लार्ज कैप इंडेक्स के साथ में तो आप देख सकते हो एक साल के अंदर ही 100 का 128 किया है, यानी कि 28% का इसने रिटर्न निकाल के दिया है। इवन अगर आप मैक्सिमम भी करोगे तो हमेशा आपको लार्ज कैप से ज्यादा ही यहाँ पे दिखने वाला है। इसके अलावा गाइस ये जो रीबैलेंसिंग है ये क्वार्टरली बेस पे होता है, यानी क्वार्टरली बेस पे आपको जो फंड मैनेजर है वो बताता है कि यहाँ पे कितना अलोकेशन किसको होना चाहिए, यानी निफ्टी 50 में कितना होना चाहिए, नेक्स्ट 50 में कितना होना चाहिए, मिड कैप 150 में कितना होना चाहिए। तो ये ऊपर नीचे हो सकता है क्वार्टरली बेस के ऊपर। सेकंड नंबर पे गाइस यहाँ पे मैं रखना चाहूंगा इक्विटी या गोल्ड SmallCase को, तो ये भी इंडेक्स थीम बेस यहाँ पे SmallCase है, फ्री ऑफ द कॉस्ट है। पिछले 5 सालों का सीएजीआर जो है 16% से भी ज्यादा है। इसके अंदर खास बात है यहाँ पे आपको इक्विटी का इंडेक्स जो ईटीएफ होता है निफ्टी 50 का वो तो आपको मिल ही रहा है, साथ में यहाँ पे 30% जो है गोल्ड के ईटीएफ के अंदर भी निवेश हो रखा है। तो इससे आपको फायदा क्या मिलता है, अगर आप यहाँ पे रिटर्न्स देखेंगे तो जब भी इक्विटी में डाउनफॉल यहाँ पे आता है, जैसे आप देख सकते हैं अक्टूबर में जब डाउनफॉल आया था तो अगर आपने इक्विटी के केवल इंडेक्स में निवेश किया होता तो वो काफी ज्यादा यहाँ पे गिरता, लेकिन गोल्ड की वजह से यहाँ पे उसको सपोर्ट मिल जाता है, क्योंकि नॉर्मली ये देखा जाता है जब भी इक्विटी गिरता है गोल्ड का प्राइस जो है यहाँ पे अप जाता है, तो उसके कोरिलेशन की वजह से यहाँ पे आपको एक अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल जाता है अगर कभी भी मार्केट जो है डाउनफॉल की तरफ जाता है तो। तो गाइस यहाँ पे अगर आप कंपेयर करोगे तो आपको इंडेक्स के इक्वली एक साल के अंदर रिटर्न देखने को मिला है, लेकिन अगर आप मैक्सिमाइज यहाँ पे करोगे तो डेफिनेटली एक लॉन्ग टर्म पीरियड के अंदर आपको अच्छे खासे as compare to index return देखने को मिल सकते हैं। अगला गाइस यहाँ पे जो SmallCase है वो भी फ्री ऑफ द कॉस्ट है, that is the house of the Tata. जी हाँ, तो टाटा ग्रुप की भाई जितनी भी कंपनियां हैं, अगर आप टाटा ग्रुप के फैन हैं तो डेफिनेटली आपको इस SmallCase को कंसिडर करना चाहिए। तीन साल के अंदर तीस परसेंट से भी ज्यादा का सीएजीआर यहाँ पे इस SmallCase ने निकाल के दिया है। अगर मैं रिटर्न वाइज बात करूं, आप देख सकते हैं पिछले एक साल के अंदर तैंतीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। अगर आप दो साल और मैक्सिमाइज भी करेंगे तो डेफिनेटली ये लार्ज कैप को यहाँ पे बीट करता है। अब गाइस अगर इसके अंदर मैं स्टॉक्स की यहाँ पे बात करूं तो ऑब्वियसली बात है सारी आपको टाटा ग्रुप्स की ही कंपनीज मिलने वाली है। सेवेंटी परसेंट पूरा लार्ज कैप है, मिड कैप ट्वेंटी नाइन परसेंट है। अब टाटा ग्रुप की बहुत सारी कंपनियां हैं, वोल्टास है, टाइटन है, टीसीएस है, टाटा मोटर्स है, टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स लिमिटेड है। तो किसमें कितना आपको इन्वेस्ट करना है वो तो फंड मैनेजर यहाँ पे डिसाइड करता है। रीबैलेंस की बात करो तो क्वार्टरली बेस पे रीबैलेंस होता है, यानी ये जो स्ट्रक्चर है वेटेज का वो यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे चेंज होता रहता है और आपको बताया जाता है कि किस कंपनी को कितने शेयर्स आपको निकालने हैं, कौन सी टाटा की कंपनी के शेयर्स आपको खरीदने हैं। तो ये सारी चीजें क्वार्टरली बेसिस पे रीबैलेंसिंग होती है। लेकिन गाइस यहाँ पे अच्छी बात है कि भाई टाटा का जो पूरा बिजनेस है वो काफी सारे यार सेक्टर्स के अंदर यहाँ पे फैला हुआ है, तो आपको डाइवर्सिफिकेशन वगैरह भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है और रिटर्न्स भी इसने काफी अच्छे यहाँ पे कमा के दिए और एकदम फ्री ऑफ द कॉस्ट है। वॉलेटिलिटी यहाँ पे थोड़ी सी आपको हाई देखने को मिल सकती है। अगला गाइस जो SmallCase है वो भी फ्री ऑफ द कॉस्ट है, जिसका नाम है द नेक ट्रेडर करके। यहाँ पे ये एक थीम बेस्ड SmallCase है जिसके अंदर जितने भी लो डेट कंपनीज होती है जो हाई रिटर्न्स यहाँ पे हेल्दी जो है ग्रोथ निकाल के देती है उन सभी को यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। अगर इसमें यहाँ पे मैं, आ, परसेंटेज की बात करूँ तो सारे मिड कैप और स्मॉल कैप मिलने वाली है, इसी कारण यहाँ पे आप वॉलेटिलिटी भी देख सकते हो, हाई वॉलेटिलिटी है, तो ये थोड़ा सा यहाँ पे रिस्की हो जाता है। लेकिन पिछले सात साल का सीएजीआर देखोगे आप चौबीस परसेंट का सीएजीआर इसने यहाँ पे निकाल के दिया है। इसके साथ में गाइस ये क्वार्टरली बेसिस पे यहाँ पे रीबैलेंस होता है और कई सारी ऐसी कंपनियां हैं जिसके आपने नाम नहीं सुने होंगे, वो कंपनीज क्या करती है ये भी आपको पता नहीं होगा, क्योंकि मोस्टली सारी यहाँ पे स्मॉल कैप और मिड कैप लेवल वाली कंपनीज है। रिटर्न वाइज गाइस अगर मैं बात करूं तो पिछले एक साल के अंदर सड़सठ परसेंट का इसने रिटर्न निकाल के दिया है और ऑब्वियसली बात है इसका जो पैरामीटर होगा वो स्मॉल कैप का इंडेक्स ही होगा, तो उससे भी अगर आप कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली हर बार इसने अपने इंडेक्स को भी यहाँ पे जो है बीट कर रखा है। अब गाइस बात करते हैं हम लोग इस प्रीमियम SmallCase की, जहां पे आपको एक फीस वगैरह भी देनी पड़ सकती है। जी हाँ, तो यहाँ पे मैं फर्स्ट नंबर पे रखना चाहूंगा तेजी मंडी फ्लैगशिप को। सबसे बड़ा इसका रीजन ये है कि एक तो मोतीलाल ओसवाल के जो, अ, फाउंडर्स वगैरह हैं वो मतलब जो भी मैनेजमेंट टीम है वो यहाँ पे बेसिकली इसको रन करती है और इसके अंदर अगर आप फीस भी देखोगे एक साल के अंदर सिर्फ ग्यारह सौ अट्ठासी रुपए है। तो अगर आपको केवल स्टार्टिंग करनी है, कोई भी अगर आपको प्रीमियम SmallCase लेना है, एक बार देखना है कि कैसे काम करता है, तो यह भाई ये बेस्ट है एकदम बिगनर्स के लिए। तेजी मंडी फ्लैगशिप पिछले तीस साल के अंदर जो है तैंतालीस परसेंट का यहाँ पे रिटर्न निकाल के दिया है। इसमें जो है बेसिकली जो रीबैलेंसिंग है उसका कोई भी फिक्स मेथड नहीं है कि क्वार्टरली बेस पे होगा, जब भी इनको नीड लगती है ये लोग पुश नोटिफिकेशन भेजते हैं आपको और उस टाइम पे आपको रीबैलेंसिंग करनी पड़ती है। लास्ट रिव्यू जो है 4 दिसंबर को हुआ था। राइट नाउ इसके अंदर लार्ज कैप 44% है, मिड कैप 36% है, स्मॉल कैप 20% है। कंपनीज भाई मैं दिखा नहीं सकता क्योंकि वो पॉलिसी के अगेंस्ट में यहाँ पे हो जाएगा। मैं सिंपली यहाँ पे अगर रिटर्न्स की बात करूं तो एक साल के अंदर 100 का एक बना के दिया है, 66% का रिटर्न। अगर आप मल्टी कैप के इंडेक्स से भी कंपेयर करोगे तो हमेशा इसने यहाँ पे बीट किया है और लॉन्ग टर्म में भी डेफिनेटली अच्छे खासे इसने रिटर्न निकाल के दिए हैं। तो अगर आप बिगनर्स लेवल के ऊपर कोई भी एक प्रीमियम SmallCase ढूंढ रहे हो, पेड SmallCase ढूंढ रहे हो, तो डेफिनेटली इस टाइप के SmallCase के साथ में शुरुआत कर सकते हो, जहां पे अमाउंट भी आपको कम पे करना है, मिनिमम इन्वेस्टमेंट साइज भी यहाँ पे कम है। तो अगर आप मान लीजिए ज्यादा पैसे नहीं लगा सकते तब भी ये प्रीमियम SmallCase काफी अच्छा खासा है। अगला गाइस यहाँ पे जो प्रीमियम SmallCase है वो है गुल्लक गियर 6 करके। जी हाँ, ये बेसिकली एग्रेसिव स्पेशली इन्वेस्टर्स के लिए है। यहाँ पे 4 साल का सीएजीआर देखोगे बड़ा ही कमाल का है, 62% का सीएजीआर यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। फीस की बात करूं तो पिछले एक छह महीने की जो फीस है 2900 रुपीज है, मतलब आप ऑलमोस्ट कह सकते हो 6000 रुपये के आसपास आपको साल का यहाँ पे जो एक्सपेंस देना पड़ेगा। तो देखिए उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ चौबीस हजार रुपये लगा के आपको अटक जाना है। फिर तो अगर आप मान लीजिए दस परसेंट का रिटर्न भी कमा लोगे तो खाली फीस के अंदर ही आपका चला जाएगा। इसमें गाइस अगर मैं स्टॉक की बात करूं तो लार्ज कैप यहाँ पे आपको सिक्सटीन परसेंट देखने को मिल जाएगा, मिड कैप थर्टी सिक्स परसेंट और स्मॉल कैप फोर्टी सिक्स परसेंट जो कि ज्यादा है। यहाँ पे रीबैलेंस फ्रिक्वेंसी भी आप मंथली बेस पे देख सकते हैं। लास्ट रीबैलेंस यहाँ पे फर्स्ट जैन को ये हो चुका है। रिटर्न्स की गाइस में अगर मैं बात करूं तो पिछले एक साल के अंदर सत्तर परसेंट का भाई इसने रिटर्न निकाल के दिया है, एक सौ सत्तर बना के दिया है। मल्टी कैप के इंडेक्स से भी अगर आप कंपेयर करोगे तो हर बार हमेशा इसने बहुत ही अच्छे खासे रिटर्न्स यहाँ पे निकाल के दिए हैं। बस देखिए गाइस यहाँ पे आपको हाई वॉलेटिलिटी मिलेगा और ऑलरेडी बता चुका हूं एग्रेसिव इन्वेस्टर्स के लिए, तो ध्यान रखिएगा जब अगर ड्रॉप डाउन भी हुआ है तो अच्छा खासा आपको डिप देखने को मिलेगा, तो इसके लिए भी यहाँ पे रेडी रहिएगा। अगला गाइस जो प्रीमियम SmallCase है वो निवेशाई की तरफ से, जिसका नाम है ग्रीन एनर्जी करके, तीन साल के अंदर अड़सठ परसेंट का इसने सीजीआर यहाँ पे निकाल के दिया है। जैसे कि आपको नाम से पता चल रहा है, जितने भी रिन्यूएबल एनर्जी के जो सेक्टर्स होते हैं, जो कंपनीज काम करती है, चाहे ईवी सेक्टर में कर रही हो, सोलर एनर्जी के अंदर कर रही हो, वो सारी कंपनीज इसके अंदर बेसिकली शामिल होती है। प्लस गाइस अगर यहाँ पे रीबैलेंसिंग की बात करूँ तो यहाँ पे ऐसा कोई फिक्स पीरियड नहीं है, जब भी इनको लगता है रीबैलेंसिंग का आपको पुश नोटिफिकेशन यहाँ पे भेजा जाता है। इसके अलावा गाइस अगर मैं कंपनीज की बात करूँ तो मिड कैप केवल चार परसेंट है और सारी की सारी यहाँ पे स्मॉल कैप कंपनीज है। और इसी रीजन की वजह से अगर आप इसका रिटर्न्स वगैरह भी देखेंगे तो आपको एक ही साल के अंदर इसी साल केवल तिरासी परसेंट का रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और गाइस इसकी अगर मैं फीस की बात करूँ तो छह महीने की पांच हजार रुपए की फीस है, यानी कि पूरे साल भर में दस हजार रुपए के समथिंग आपको खर्च करना पड़ेगा। और इसी कारण इन्होंने सीधा टॉप पे ही लिखा हुआ है कि रिकमेंडेशन जो अमाउंट है वो आपको चार लाख तो एटलीस्ट लगाना ही पड़ेगा, उसके ऊपर भी लगा सकते हो, तब जाके एटलीस्ट ये फीस जो है यहाँ पे आपकी रिकवर वगैरह ढंग से हो पाएगी। अगला गाइस जो प्रीमियम SmallCase है वो वीकेंड इन्वेस्टिंग की तरफ से, ये मोमेंटम स्ट्रैटेजी के ऊपर काम करता है। लेकिन यहाँ पे अच्छी बात यह कि इसके अंदर आपको सारे लार्ज कैप स्टॉक मिलने वाले हैं, क्योंकि निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी से जो कंपनीज होती है वही केवल ये पिकअप करता है, कोई भी स्मॉल कैप यहाँ पे आपको कंपनीज नहीं देखने वाली है।
तो यहाँ पे अगर आप सिंपली लार्ज कैप इंडेक्स को बीट करना चाहते हो और एक ट्रेंडिंग जो मोमेंटम सेक्टर्स होते हैं उसके अंदर अगर आप पैसा लगाना चाहते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो लार्ज कैप के अंदर भी अच्छा खासा सत्ताईस परसेंट का रिटर्न जो है इसने इस साल निकाल के दिया है। बस इसका एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है, फीस यार अच्छी खासी है, एक साल की जो है आठ हज़ार रुपये, सात हज़ार पाँच सौ रुपये की समथिंग है, वो भी लार्ज कैप के अंदर, तो आपको अमाउंट भी जो है उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे रखना पड़ेगा। कंपनीज की बात करो गाइस, जैसे मैंने बताया कि इसके अंदर केवल निफ्टी जो नेक्स्ट फिफ्टी कंपनीज होती है उसी में से ये पिकअप करते हैं इनके जो मैनेजर्स वगैरह वीकेंड इन्वेस्टिंग के, और उनका ये यूट्यूब चैनल वगैरह भी है, आप लोग चेकआउट कर सकते हो, काफी अच्छे SmallCases हैं इनके। अगर मैं लास्ट रिव्यू की बात करूँ तो तीस दिसंबर को हुआ था, नेक्स्ट रिव्यू यहाँ पे थर्टी जैन को होने वाला है और ये मंथली बेसिस पे यहाँ पे जो है रीबैलेंस होता है। और जैसे बताया था कि पूरा का पूरा आपको ऑलमोस्ट केवल सारी की सारी जो मैक्सिमम कंपनीज है वो लार्ज कैप मिलने वाली है। अगला गाइस यहाँ पे जो प्रीमियम SmallCase है वो है राइट मोमेंटम करके। तो हम लोगों ने जैसे वीकेंड इन्वेस्टिंग का मोमेंटम देखा, इसमें और इसमें डिफरेंस ये, वीकेंड इन्वेस्टिंग वाले मोमेंटम के अंदर आपको जो है लार्ज कैप वाली कंपनीज देखने को मिल रही थी, लेकिन राइट मोमेंटम में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसकी फीस की अगर मैं बात करूँ तो छह महीने की छत्तीस सौ रुपए के समथिंग फीस है, फिफ्टी टू थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है, तीन साल का सीएजीआर आपको अड़तालीस परसेंट देखने को मिल जाता है। रीबैलेंसिंग की गाइस अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे मंथली बेसिस पे रीबैलेंस होता है। लास्ट रीबैलेंस जो है यहाँ पे थर्टी फर्स्ट दिसंबर को होता है। लार्ज कैप आपको thirty eight percent, mid cap twenty four percent और स्मॉल कैप थर्टी सिक्स परसेंट देखने को मिलेगा। यानी कि सारे के सारे जितने भी कैप है, चाहे लार्ज है, मिड कैप है, स्मॉल कैप है, ऑलमोस्ट मल्टी कैप आपको देखने को मिल जाता है। इसके गाइस अगर आप एक साल के रिटर्न भी कंपेयर करोगे तो ऑब्वियसली बात है मल्टी कैप इंडेक्स को यहाँ पे बीट करते हुए नजर आ रहे हैं। इवन अगर आप लॉन्ग टर्म भी देखोगे इसकी जर्नी तो अच्छा खासा रिटर्न देखने को मिल जाता है। लेकिन भाई ये मोमेंटम स्ट्रैटेजी पे, तो अगर यहाँ पे मार्केट जो है डिप हुआ तो यहाँ पे आप देख सकते हो डाउनफॉल भी आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा गाइस लास्ट आप कैपिटल माइंड मोमेंटम को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो, ये भी मोमेंटम स्ट्रैटेजी के ऊपर है पूरा का पूरा, पांच साल का सी एच आर थर्टी फाइव परसेंट है, रिटर्न्स भी आपको अच्छे देखने को मिल जाएंगे। बस इसका यार एक ही डिसएडवांटेज है, फीस थोड़ी सी ज्यादा है, हज़ार मतलब ग्यारह सौ पच्चीस रुपये पर मंथ है, ऑलमोस्ट बारह हज़ार रुपये के आसपास आपको जो है खर्चा करना पड़ेगा। और इसके अंदर ऑब्वियसली बात है अमाउंट भी आपको थोड़ा सा अच्छा लगाना पड़ेगा, तभी एक्सपेंस रेशियो आपका निकल पाएगा। बाकी ये भी काफी पुराना यहाँ पे SmallCase है। अब गाइस अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ तो आप यहाँ पे स्क्रीन के सामने दे सकते हैं, मतलब मैंने जितने भी SmallCase आप लोगों के साथ मैं डिस्कस किए, मोस्टली जितने भी SmallCase आपको दिखाए थे ऑलमोस्ट सभी के अंदर मैंने यहाँ पे इन्वेस्ट कर रखा है। इसके अलावा भी कई सारे मिस्टेक्स वगैरह मैंने की थी जो मैंने अपने पिछले कुछ पुराने वीडियोस के अंदर आप लोगों को बता रखी है। तो राइट नाउ भी आप देख सकते हो ये मेरा पूरा स्नैपशॉट है जितने भी मैंने 21 SmallCase के अंदर यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर रखी है और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप रिटर्न्स वगैरह भी देख सकते हो। तो गाइस अगर आप लोगों को यहाँ पे मैं फाइनल कंक्लूजन देना चाहूँ, अगर आप SmallCase इन्वेस्टिंग के अंदर नए हो तो पहले यहाँ पे फ्री वाले SmallCase के साथ में आपको शुरुआत करनी चाहिए, ताकि आप एक पूरा समझ जाओ कि रीबैलेंस वगैरह कैसे होता है, क्या क्या चार्जेस वगैरह लगते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपके ब्रोकरेज, एसटीडी चार्जेस, कई सारे चार्जेस वगैरह भी लगते हैं। तो आपको एक तरह से पूरा आइडिया लग जाएगा कि कैसे मेरा रिटर्न यहाँ पे कैलकुलेट होता है, कितना रिटर्न यहाँ पे बन सकता है। उसके बाद में आप पेड SmallCase की तरफ यहाँ पे जा सकते हो। और कोई भी SmallCase अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो मैंने लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, जहां से कुछ आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स वगैरह भी देखने को मिल जाएंगे। So guys hope you like this video. बाकी अगर आप लोग के कोई भी डाउट्स है कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइए और हमारे चैनल को यार सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you guys, thank you very much.